So deleterious effects associated with the practice of testing, जैसा हम पहले अर्ज कर रहे थे, अगर टेस्टिंग मुनासिब मकासद के लिए इस्तेमाल ना की जाए तो इसके बहुत से बच्चों पे नुकसानात भी होते हैं। जैसे करिकुलम एंड इंस्ट्रक्शन पे क्या असरात होते हैं। High stakes testing adversely affects the curriculum and subsequently the children. देखिए, अगर हमने पढ़ाना बच्चों को लर्निंग के लिए नहीं है, बल्कि पढ़ाना सिर्फ इसलिए है कि उनका कोई ख़ास टेस्ट लिया जाएगा, तो अब करिकुलम तो टेस्ट और स्टैंडर्ड के लिए बनेगा, बच्चों के लिए तो नहीं बनेगा। इसलिए करिकुलम भी मुतासिर होगा और इनडायरेक्टली बच्चे भी मुतासिर होंगे। तो हमें करिकुलम टेस्ट के लिए नहीं बनाना, एग्जामिनेशन के लिए नहीं बनाना, बल्कि बच्चों की लर्निंग के लिए बनाना है। Curriculum is planned for the test, यानी अब आप क्या करेंगे, वही चीज़ें उसके अंदर डालेंगे जो सिर्फ टेस्ट में पूछी जाएंगी, और जो बाकी चीज़ें जो पूछी नहीं जानी, जिनके बारे में सवाल कोई नहीं, उन वो बच्चों की लर्निंग में कैसे शामिल होंगी। So high stake testing is used only for collection of data. अब अगली बात यह है कि हम जब बच्चों को टेस्ट करते हैं और उस डेटा को हम महफूज करना चाहते हैं, जैसे पूरी दुनिया के अंदर के जी बच्चे किस उम्र में कितना परफॉर्म कर सकते हैं, तो हमारे स्टैंडर्ड ऊंचे से ऊंचे होते, जिस पर हर बच्चा पूरा उतर नहीं सकता। तो इसलिए आप उसको हाई स्टेक टेस्टिंग पे ले जाते हैं और बच्चों को पाबंद करते हैं कि वो वही सलाहियतें दिखाएं जो हर कोई दिखा रहा है, जो सबके लिए नामुमकिन है। Results are poor predictors of children's later achievement. अब दूसरी बात यह है कि हैरत की बात है, आप ये टेस्ट ले रहे हैं, आपकी कोशिश है कि बेंच मार्क्स बच्चे हमारे अचीव कर लें, बट अनफॉर्चुनेटली अगर बच्चे ये परफॉर्म कर भी लें तो बाद में आने वाली उनकी लर्निंग उस तरह से नहीं होगी। वजह उसकी ये है कि टेस्ट कुछ और चीज़ है, स्टैंडर्ड्स कुछ और चीज़ हैं, और बच्चों की जो परफॉर्मेंस या लर्निंग है वो बिल्कुल अलग है। लर्निंग होलिस्टिक होती है, ओवरऑल है, जिसमें वो अपने सोशल रिलेशंस को भी शामिल कर रहे हैं, अपने एथिकल मॉरल एक्शंस को भी शामिल करते हैं, उनकी फिजिकल डेवलपमेंट का भी उसके अंदर रोल है। लेकिन हम क्या कर रहे थे, हम सिर्फ चंद एक कॉग्निटिव इंडिकेटर्स को पूरा करने की कोशिश कर रहे होते हैं। सो मेजरमेंट ड्रिवन इंस्ट्रक्शन, अब ऐसा भी देखा गया है कि अगर कुछ चंद सवाल जो हैं वो इम्तहान में आने हैं तो टीचर भी अब बच्चों को बाकी चीज़ें नहीं सिखाएगा, क्योंकि उसको पता है जो सवाल इम्तहान में आने हैं बस वही सिखाए जाएं, तो जो बाकी की ज़रूरी चीज़ें हैं वो पीछे रह जाएंगी।
So one effect of high stake testing is to narrow the curriculum. So इस वजह से अगर हम सिर्फ वही चीज़ें बच्चों को पढ़ाएंगे जो करिकुलम, जो टेस्ट का हिस्सा है, एग्जामिनेशन का हिस्सा है, तो हमारा करिकुलम तो ऑटोमेटिकली नैरो हो जाएगा। जिसका मतलब ये है कि हम उनकी होलिस्टिक डेवलपमेंट को भूल जाएं। हम सिर्फ चंद एक फंक्शंस को, जैसे कि जी न्यूमेरिकल फंक्शंस हैं, ये कॉग्निटिव फंक्शंस हैं, ये लैंग्वेज के फंक्शंस हैं, इनके ऊपर अपनी तवज्जो करेंगे, ना कि जो बच्चों की ओरिजिनल लर्निंग है जो उन्होंने नेचर के साथ मिलके करनी थी, जिसमें उन्होंने दूसरे लोगों के साथ इंटरेक्ट करके सीखना था, जहां उन्होंने अपनी पर्सनल डेवलपमेंट करनी थी, वो सारी चीज़ें तो हमने इग्नोर कर दी। So assessment and evaluation entirely determine the program. अब असल बात यही है कि आप किस तरह की असेसमेंट और इवेलुएशन इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर वो स्टैंडर्डाइज्ड है, अगर वो लिमिटेड है, तो आपके बच्चे भी उसी तरह से जिस प्रोग्राम की आप असेसमेंट कर रहे हैं उस प्रोग्राम के आपके बच्चे उसी तरह से लिमिटेड लर्निंग करेंगे। लेकिन अगर आपकी असेसमेंट होलिस्टिक है, फ्लेक्सिबल है, इंडिविजुअल है, तो बच्चों को ज़्यादा मौके मिलेंगे कि वो होलिस्टिकली डेवलप कर सकें। So curriculum and instruction style is rigid and lacks creativity and imagination. तो अगर तो हमने महदूद कर दिया करिकुलम को just towards the questions which are coming in the examination, तो क्या होगा, बच्चों की सारी इमेजिनेशन, उनकी सारी वो एक्टिविटीज़ जो उन्होंने नेचर के साथ सीखनी थी, जो कुदरती तौर पर वो अपने पर्सनल डेवलपमेंट के लिए सीखते हैं, वो सारी बाकी रह जाती, वो नहीं हो सकती थी। It makes the curriculum content centered instead of child centered. तो अब होता ये है कि अगर आपने टेस्ट को या एग्जामिनेशन को ज़्यादा अहमियत दी हुई है तो आपका जो जो लर्निंग है वो टेस्ट सेंटर्ड रह जाएगी, यानी टेस्ट को मद्देनज़र रख के आप बच्चों की लर्निंग करवाएंगे, ना कि चाइल्ड सेंटर्ड। असल जो बच्चे के अंदर पोटेंशियल्स है, हमारा मकसद तो ये था कि हम उनको सामने लेके आए, वो क्या कुछ सीख सकता है, वो कैसा महसूस करता है, क्या उसके लिए प्लेजेंट है, क्या अनप्लेजेंट है, वो बातें ज़्यादा अहमियत रखती हैं बनिस्बत इसके कि कुछ स्ट्रिक्ट बेंचमार्क्स हों या स्टैंडर्ड हों जिन पे बच्चा पूरा उतरे। सो, हमें चाहिए कि हमारी असेसमेंट फ्लेक्सिबल हो और वो चाइल्ड सेंटर्ड हो, ना कि करिकुलम सेंटर्ड या टेस्ट सेंटर्ड।